दोस्तों नमस्कार। दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते हैं कि आप लोग घर बैठे Aadhar Card me बहुत सारे online update कर सकते हैं, लेकिन कुछ update कराने के लिए आपको aadhar centre जाना ही पड़ता है। दोस्तों aadhar centre में इतनी भीड़ होती है कि वहां पर आपको appointment मिलना मुश्किल हो जाता है। दोस्तों इसी को देखते हुए गवर्नमेंट ने आपके लिए एक, एक वेबसाइट उपलब्ध करवाई है, जिसके माध्यम से आप online घर बैठे आप appointment ले सकते हैं। दोस्तों इसी के विषय में आज मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो PLEASE LIKE और सब्सक्राइब कर लें। नीचे जो रेड कलर में बेल आइकन दिया उसे जरूर प्रेस कर लें ताकि आने वाले हर वीडियो की जानकारी आपको मिल सके। दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों जैसे कि आप लोग जानते ही हैं कि Aadhar Card centre में बहुत ही भीड़ होती है, तो वहाँ पर appointment मिलना बहुत मुश्किल होता है। इसी को ध्यान में रखते हुए गवर्नमेंट ने एक वेबसाइट लॉन्च किया है, जिसके माध्यम से आप, आप online घर बैठे appointment ले सकते हैं। दोस्तों मैं इस वेबसाइट की लिंक डिस्क्रिप्शन पर दे दूंगा, आप वहां से जा सकते जा करके सॉरी Online appointment ले सकते हैं। दोस्तों UIDAI ने देश में कुछ आधार सेवा केंद्रों को पासपोर्ट सेवा केंद्र के रूप में भी विकसित किया है। यहाँ बिना appointment के Aadhar Card नहीं बनाया जाता है। वहीं UIDAI Aadhar card में एड्रेस update करने जैसी सेवाएं online दे रहा है, लेकिन नया Aadhar Card बनवाने के लिए आपको aadhar centre जाना ही होगा। दोस्तों किन काम के लिए आपको appointment लेना पड़ेगा, ये इसकी जानकारी ये आपको दे रहा हूँ। Aadhar card में नाम बदलवाना, Aadhar card में एड्रेस update कराना, मोबाइल नंबर update कराना, ईमेल update कराना, डेट ऑफ बर्थ update कराना, Aadhar card में लिंक बदलवाना, बायोमेट्रिक update कराना, मतलब फ़ोटो वगैरह चेंज करवाना, ये इस सब के लिए आपको appointment लेना पड़ेगा। दोस्तों इसकी एक वेबसाइट है जो UIDAI ने उपलब्ध करवाई है। इस वेबसाइट में जा कर के आपको सबसे पहले आपको शहर का नाम फिल करना होगा, किस शहर में आप appointment लेना चाहते हैं। इसके बाद एक नया पेज ओपन होगा जिसमें आपको मोबाइल नंबर और कैप्चा डालना पड़ेगा। फिर आपके फ़ोन में ओटीपी आएगा, जो आपके Aadhar Card से मतलब रजिस्टर्ड नंबर होगा उस पर ओटीपी आएगा। उस ओटीपी के आपको डालना होगा। उसके बाद आपको अपनी पर्सनल डिटेल जैसे नाम, डेट ऑफ बर्थ, एड्रेस, कुछ अन्य जानकारियाँ मतलब भरनी पड़ेगी। इसके बाद आपको appointment मिल जाएगा और appointment की आपको रसीद दे दी जाएगी। दोस्तों ये है एक आसान प्रक्रिया जिसके माध्यम से आप appointment ले सकते हैं online घर बैठे। दोस्तों अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो PLEASE LIKE Karen, सब्सक्राइब करें और दोस्तों कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे हमें आपके द्वारा ही पता चलेगा कि हमारे इस चैनल में क्या कमियां हैं जिसे हम सुधार सकें। दोस्तों जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।